वेलकम तु माई यूटूब चैनल तुम्ही जे कमेंड मदे आंसर सांगता ना जे आपला लास्ट कुश्चन असतो प्रत्यक लेक्चर जा तर कमेंड मदे सांगत चला जेने करुं तुम्हाला तुम्हा आंसर बरुबरेता है का चुपता है ती समझेल आनी तुम्ही करेक्ट आंसर गेस करशन आता लास्ट लेक्चर मदे आपला कुश्चन हाँ था की इन चेन सर्वेइंग वर दे लाइन जोइनिंग टाई स्टेशन फोर टेकिंग आपसेट फ्रॉम इट इस नोन याज़ तला काय मनता ठीके आता कमेंड मदे एक आने आंसर दी लोता की बेसलाइन ठीके तर आपन काय करेश महिद दीका जर आशा टैप सो कुश्चन आला ना कुश्चन नीट वाचे जा आनी हाइलेट पोइंट कर जाए जा तर याँ कुश्चन मदे हाइलेट पोइंट काय टैए स्टेशन काय जोइन के लाइट टैए स्टेशन सो टाई कुटा आहेका ओप्शन मदे तर आहे एए ओप्शन टाई लाइन जरी तुम्हाला तुम्हें हाँ कुश्चन कदी वाचला नहीं है बट आपन नहीं का रैंडमली आपन तुक्का मारतो कि वा जैमात दिकरतो त्या टाईप जर करेचा सनना तर त्या कुश्चन मदले रिलेटेडे का दा पोइंट आपलेला ओप्शन मदे दिसलाना तस अमार उंदेचा ठीके पंजर तुम्हें स्टडिया सेलना तर अपना ता हे ओप्शन एक्स्प्लेंग करूंगी हूँ ठीके आदी टाई लाइन मंजे काए फिक्सिंग पॉइंट ओन में सर्वे लाइन आर कॉल्ड आज ताई स्टेशन पहलां दी टाई स्टेशन मंजे काए तुम्हें ला समझेल ठीके टाई स्टेशन काईस ताथ फिक्सिंग पॉइंट ओन में सर्वे लाइन आर कॉल्ड आज ताई स्टेशन आनी लाइन जोइनिंग ताई स्टेशन आर कॉल्ड आज ताई लाइन समझला, ताई स्टेशन मन्जे काई, fixing point on main survey line आई ताई स्टेशन, आणि जा लाइन ताई स्टेशन जोड़ताथ, तैला ताई लाइन मन्थाथ, सो इदे तुमला answer बेटला, याचा answer A, ताई लाइन, आता खालचे आपन एक्स्पलेंग करूंग्यू, वाट इस मेंन भाई चेक लाइन, चेक लाइन मन्चे काई, इदेशा हुआ, इड़ा प्रूफ लाइन पन मन्था, provided to check accuracy of the work, आता नावातल चे, चेक लाइन मन्जे राह करती, चेक accuracy of the work, ठेके, हेज आला चेक लाइन चेक लाइन च, थर्ड लाइन ए, chain line, ठीके, line joining main station, it's called as chain line, कि वायाला main survey line पर मन्तात, line joining main station, it's called as chain line और main survey line, जाल chain line, आता baseline, baseline कासती, ही important line है, baseline, it is the longest survey line on fairly leveled ground, passing through the center of the area, जा इरिया वर्ति आपन chain surveying करतो है, ताचे center pass नाती pass होते, ठीके, आणी longest survey line है, baseline मन्जे, याचे वर्ति baseline वर्ति पर भर पूर्पूर सरेम स्क्यूज आहेत, ठीके, baseline ताचा answer आसता, longest survey line मन्तला तो कुछले answer का, टिक कराया जा, कि baseline, clear जाला सगा, ठीके, आता आपने answer बगू so correct option is a tie line first question आता, हे आपला lecture third आये, surveying जा, ठीके, तुम्ही जर पहला दूसरे lecture बग इतला नसेल, तर बगून ग्या, खूप important concept में तुम्हाला प्रत्यक lecture में सांगत आसते, surveying आपन first subject start के लाए, ताचे मों, या रिलेटर जेपं point आसतेल, जेपन MCQ आसतेल, तर ते तुम्ही जर ज सांगती, तुम्हाला MCQ option explain करती है, ते जर तुम्ही note down करूंगे तले, आपला नोट बुक में तुम्हा प्रत्यकाच्या, एक surveying subject मानून, ते रिलेटर जेपं point आसतेल, जे में तुम्हाला सांगते है, ते खूब-खूब important point आज, या च्चाच बहुती सगे question फिर नारेत, सो तुम्ही आता या question से जरी answer तील, हे जरी option आसले, तरीपन tricky मानून, pattern change होन, question change होतो, आणी second MCQ बनतो, आशर टाइप सगे MCQ pattern चलतात, तुम्हाला संबर्दोंशी MCQ solve करनेची गरस नहीं है, एकच MCQ करत, तोज दहा वेड़ा विचरतात, फक्त pattern change होतो, ठीके, आता आपन सुरू गरू, first question, in chain surveying, the area is divided into, A rectangle, B triangle, C square, D hexagon, ठीके, एचा साथी तो मला काया मैती पाइजे, कि chain surveying चे प्रिंसिपल काया, आपन बगितलो द, principles अगे, last lecture ला, triangulation, parallelism, traversing, ठीके, तर, chain surveying चे काया, triangulation है, आपन, mainly triangulation मादे करतो, so, correct answer is B, triangle, whole area is divided into triangle, so, correct option is B, triangle, second question, the length of ranging rod should be, आता हा direct standard question है, मनजे, डारेक डारेक यून जेल, जालमाई दीदो, ठीके, ranging rod चे length काया, 1.5 to 2 meter, B, 2 to 3 meter, C, 3 to 4 meter, and D, 2.5 to 4.5 meter, आता, ranging rod चे length काया, तर, 2 to 3 meter, जन्नाव को नालमाई दीदी नहीं है, तर, तैने नोट डाउं करूं, क्या, ranging rod चे length चे length आहे, 4 to 8 meter, ठीके? correct option है, B, 2 to 3 meter, rod विचर लाया पलागा, question number 3, when 1 centimeter on a map, represent 10 meter on the ground, ठीके? the representative fraction of the scale is, आपला first lecture जाला होते सर्वेइंग जा, second lecture मादे पर मी revise के लाया हा question, आने आता, third question है, ताचा मादे बगा, representative fraction वर्ती जे दोन question होते, first and second lecture ला, तर, ते कशे विचरले होते, वेगाय टाइप जे होते, पर पैटन सेम होता, ठीके? आता कसा तोस विचरला है, फक्त काई के ले आपलाला representative fraction मादे काडाईचा है, सेम इनिट मादे convert कराईचा, कहा लगा? so, आता option है, 1 as to 10,000, B 1 as to 10, C 1 as to 100, and D 1 as to 1000, so, याचा, हाँ question सांगले पर दतीनी try करा, याला कुणी-कुणी काय मनता हो, कि जब एक्जाम मत आता समझा, अपले अपकमिंग एक्जाम से, P.W.D. साल, डबलाडी साल, तर ताचा मादे कसा, आताच, चेन सर्विंग से प्रिंसिपल विचरलो, कि वा प्लेंटेबल से प्रिंसिपल विचरलो, हे ठीरी कोश्चन चाले, वन लाइनर, ठीके, आणि आशे डैपचा कोश्चन आलाना, तर मूला लगीच कहा बरता, कि यार प्रोबलेम विचरले, प्रोबलेम विचरले, हाईक्चली प्रोबलेम नहीं है, हाँ नॉर्मली कंसेप्ट है, तुमाला यूनिट कनवर्जां कराईचे, से मिनिट मादे घाईचे, आणि इज़ी इज़ी, पन आपन कदी जर सॉल केलास ने, आपने ला माहितीस ने, तर आपन चुक तो याचे मादे, आणि आपन इवन ते नंबर्स बगुन, नंबर्स बगुनास, ते आपन सॉल अज करादने, नोको याचे टाइम जाहिल, आपन जवा, आपने, आपने, कॉंपटर बैस्ट एग्जाम हेता, आता सागया, P, W, D, W, R, D, ताचे मादे आपन, ताइम मैनेजमेंट करना साथे, यापन ते तिकड़ जादस ने, आता नंबर्स बगुनास, नोको बबा, रॉंग इल, सो, आश्चे कॉष्चन हेना, एकदा सॉल करूंबगा, खुब इजी आसता, ठीके, तरह चा काया था, 1 cm as to 10 m, आपनला दो नी पन, cm मादे, cm मादे कराएजे, आपनला रिप्रेजेंटिटीट्टीटिव फ्राक्षिन मिच आर लिये, ठीके, तो, उनिट कन्वर्जेंट सेम उनिट मादे आला पायजे, एज अकरेक्ट ओप्षन हे, D, 1 as to 1000, cm मादे कनवर्ट के लिया और, ठीके, पर्षन नमर 4, नेक्स पर्षन, scale 1 as to 5000 is true कुटला true है? तन्नी आपलेल statement धिलेद, है statement wise question है, जर तुमले representative fraction चा जर कंसित माइतिया सेल तर तुमें हाँ easily solve कर शल ठीके option A map A is longer scale map compared to map B ठीके, larger scale sorry, larger scale map compared to map B option B map B is larger scale map compared to map A ठीके, option C map B is more detailed map compared to map A ठीके, and option D none of the above ठीके, आथा में यह तुमाला concept सांगते, काई concept है? ठीके, जाचा representative fraction, जास्त अस्तो हायर अस्तो, ती larger scale अस्ते समझला concept? यह उड़स साद simple concept Bella जाची representative fraction जास्तास्ते ती larger scale आथा, इत्ते रीप्रेजेंटीटीटीटीटीटीव fraction कोनाचे larger Doe? जाचा डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर वरून अपनवोड ओग्तों बरबर, माप A चा क्या होता, 1 ऐस्टू, एक मिनिटा, माप A इस लार्ज़ स्केल, माप कमपेर टू माप B, ठीके, आप लेला, लार्ज़ स्केल आपं कदी मोनू, अपोजिट कराई चा होता, लेक्चर वन, लेक्चर टू माध हमी सांगित लो था, इन्वर्स रिलेशन है, माझे, जाचा डिनोमेनिटर छोटा, तो लार्ज़ स्केल मैप, cousले सिंधों, माप A चा, याचा डिनोमेनिटर छोटा है, माझे, स्केल कुट लिये, लार्जर स्केल है, आणि आपले लग करेंट आंसर शो दैजे मझे कुटला बरो बरे तर map A is largest scale map compared to map B सो correct option is A ठीक है Question number 5 Difference in length of an arc and its substantive chord on earth's surface for a distance of 18.2 km is ठीक है आता हाँ concept समझूंगे जब मझे डारेक चे option में read करते आदी मदु मला सांते Option A 10 mm Option B 15 mm C 22 mm and D 100 mm आता सबस्टेंड़ कॉटचा है difference है length of arc and its substantive chord तर तैंसर distance है 18.2 km आसल तर तैंसर difference की ते तो 10 mm है तो आणि head है 18.5 km आसल तर तैंसर difference की ते तो 15 mm है तो Option माती दोनी पना है बगा तच मो लक्स ठेवा तानि दीलक आए जबा 18.2 km दिलासल तर difference की ते तो 10 mm है तो आणि ज़र 18.5 km दिलासल तर 15 mm है तो नोट डाउन करूंग्या ज़े माज एलेक्चिन वरून ज़र नोट्स बनवा दासल तर तैंसर नी है नोट डाउन करूंग्या है दोनी पंट तुमला आताजर नेक्स्ट एमसी की ज़र आपन गयाईचे साला की वा एक्जम मद्य विचाराईचे साला तरते त्यार एलेटिर विचारते रिपीट करना नाई पन आशे चेंज करतील पैटन ठीके सो गरेक्ट ओप्शन इस A 10 mm क्वेशन नमबर 6 अ स्केल रिप्रेजेंटिंग आइधर 3 उनित और अल्ली 1 उनित और इस फ्रैक्शन अप्टू सेकंड प्लेस अफ दिसिमल पैंट इस ठीके ओप्शन A डाइगोनल स्केल B. कमपरेटिव स्केल C. वर्नियर स्केल D. श्रंक स्केल ठीके आतो तुमाला 3 उनित वरून समझला सल 3 उनित मांजे काए कि डाइगोनल स्केल डाइगोनल स्केल वरून आपन मांजे पॉसिबल आसता आपन 3 डाइमेंशन ने मेजर करतू That is meter, centimeter and decimeter ठीके आपन कुश्चिन मांजे ला 3 उनित वर गरे बगितल आणि answer डिक केल मांजे आचे वर्थी correct answer आचे Option A Diagonal स्केल 3 उनित Question to answer आशेवाईज जाच ठीके Question No.7 If the smallest division of vernier is longer than the smallest division of its primary scale the vernier is known as ठीके टे vernier ला काय मनता आता पहलेंदी Option read करते मी A. Direct Vernier B. Double Vernier C. Simple Vernier D. Retrograde Vernier ठीके तुम्हाला वर्णियर वेगवेग है Type-C Vernier है तर तेक तेंचा meaning काय है तो concept काय है तेहादी समझूंगे मैंचे तुम्हाला यचा answer ही ठीके Direct Vernier का अस्ताद ताचे मदे division हे shorter than the main scale मैंजे ताचे वर्चे ची division अस्ताद Direct Vernier वर्चे which are slightly shorter than the main scale आनी reading काशा अस्ताद reading increases in the direction to the main scale मैंजे Vernier ची reading वाड़चा अताद according to main scale सोबच-सोबच आनी जे divisions अस्ताद ताचे शोटर अस्ताद comparative to main scale हे जाला Direct Vernier जा आनी Retrograde Vernier मादे का अस्ता Oppositive ताचा division जे आस्ताद ताचा मदला जे longer than the main scale ताचा मादे ठीके Retrograde Vernier मादे आनी reading increases in direction opposite to that main scale मंजे जर Vernier Vernier चो reading वादे ता स्तिल ता main scale जा मंजे reverse direction ने opposite direction ने चाल ताचा रेडि हाँ concept है ठीके हाथ यन्नी काई दी लेकोश्यम मादे if the smallest division of Vernier is longer than the smallest division of its primary scale ठीके the Vernier is known ठीके तरतला आपं काई मनू Retrograde Vernier कारण की तन चा reading opposite direction ने जादात to that main scale आणि divisions longer than main scale direct Vernier मादे काई बातो shorter than main scale so question मादे is direct delay दानने अपन आणसर टीक करू चक्तो जर आपलेला महिती असल की direct Vernier मन्जे काई आणि Retrograde Vernier मन्जे काई तो concept महिती असल तर आपन टीक करू चक्तो question number 8 hydrographic survey option A large water bodies B canal system C color movement and D none of the above hydro मन्जे related to water so stream lakes त्याम दे ताथ so यचा direct इता answer large water bodies ताचा सर्वे आपन करू correct option is A आशा चाईप चा hydrographic सर्वेंग चा आपन सर्वे चे option हो दे topographic hydrographic city lecture 1 lecture 2 मदे आपन पगित लाई ताई related MCQ सुती तो तुम्चा clear हुन जाई तुम्हाला जर वीडियो आवड़ता है content आवड़तो है आणी चांगले MCQs तुम्हाला जर बेट ताई study मदे तर वीडियो ला like करा share करा आणी comment मदे पन सांगा कसा वाटला वीडियो ठीके आणी subscribe करेला विशुरू नग आथा आपन next question बगू question number 9 in case of direct vernier scale option A graduation increases in opposite direction in which graduation of the main scale increases आथा मी मगाशी सांगीत लोगत direct vernier scale काया सते ठीके ताचाच बेस वर्ती question वीच जर लाए दनी graduation increases in opposite direction in which graduations of the main scale increases B.A. smallest division is longer than smallest division of the main scale 1 and C. graduation increases in same direction in which graduations of the main scale increases and D. none of the above ठीके आथा आपलेल direct vernier scale चाचा correct answer बगाईचे तर correct option काये C graduation increases in same direction in which graduations of the main scale increases आणी opposite direction मदे कदी साल्थ जेवर retrograde वर नेरास्थ तेवा तो याचा option है the C question number 10 what is the difference between sum of interior angle of plane triangle and spherical triangle ठीके for area of triangle 195 km on the earth surface तन्ज़ difference काये interior angle of plane triangle and spherical triangle option A 1 degree B D 1 minute C 1 second and D 1 radial ठीके अपना answer भोगो कोनला माहित्या सेल्थ कमेंड मादे सांगा correct option is C 1 second हापन डारेक्टर्स concept हे जर्चु मला स्टा difference माहित्या सेल्थ तर answer टीक करूशक्ष ठीके हापला लास्ट क्वेश्चन या लेक्चरचा यचा answer तुम्हे दाईचा जन्ना जन्ना study चालोई सर्वेचा किवा करता है किवा answer माहित्या सल्थर comment मादे सांगा question number 11 which one is the upper limit of survey area in km2 for use of plane survey a 250 km2 b 300 km2 c 350 and d 450 ठीके याचा answer माला comment मादे सांग्षल याचा answer अपन नेक्स्ट वीडियो मादे बगू नेक्स लेक्चर मादे जर तुम माला आवड़ तो है वीडियो लेक्चर आवड़ता है कंटेंट आवड़ता है अन्याशस प्रकरे mcqs तुम माला वाट ताइमेग यू तर चैनल ला लाइक करा शेर करा आनि कमेंट करा सब्सक्रेब कराएला अपन विस्रू नका तेंक यू तेंक यू